प्रभु के नाम की स्तूती हो इस संदेश को सुनने के लिए मैं आपका स्वागत करता हूँ इसी तरह के बहुत सारे मेरे संदेश पोस्ट होते रहते हैं उन में से कोई भी संदेश मिस्त न हो जाए उसके लिए आज ही एक काम कीजिए ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसके नीचे सब्सक्राइब नाम का एक बटन है उसको दबा दीजे उसके बाद उसके बगल में एक और बटन है जो गड़ी के चिन्ने से दिखाया जाता है उसको भी प्रेस कर दीजे तो आएंदा हम कोई भी वीडियो पोस्ट करेंगे तो तुरंत इमेल से उसकी सूचना आपको मिल जाएगी और आप कोई भी मेसेज या कोई भी संदेश मिस नहीं करेंगे आज ही कर लीजिए प्रभू आपको अपना नुग्रा दे हाँ एक बात और यदि आपके मित्रों में ऐसा कोई है जिनको इन संदेशों से आत्मिक प्रोचसाहन मिल सकता है तो उनको जरूर बताएं कि वे इस चैनल को जरूर देख लें ये चैनल यूट्यूब बार जे सी फिलिप या यूट्यूब स्लैश ये सी फिलिप नाम से पहुचा जा सकता है जूलिया ये सूने चूलिया जूलिया जुड़ गया जिन्दगी से नया जिलसेला हर गड़ी हर जगा कहूं हालेलुया हालेलुया जूलिया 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 जू दिलता वीरान थल येशु जीवन का जल मुझको मिलता गया मेरी मुश्किल का हल मैंने खोया था जो वो मुझे मिल गया मैंने खोया था जो वो मुझे मिल गया हर गड़ी हर जगा गउं हालेलुया आलेलुया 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 मुझको पाकीज गी खुन ये शुने दी मेरी बिगडी हुई बात बनती गई मुझको पाकीज गी खुन ये शुने दी मेरी बिगडी हुई बात बनती गई रास्ता खुल गया फिर मुला का तिल का रास्ता खुल गया फिर मुला का तिल का हर गड़ी हर जगा वहू आलेलुया Αλληλούφια, Αλληλούια, Αλληλούφια, Αλληλούφια मेरी उमीद की मिल गए तो जहां एक नई है जमी एक नया आसमा मेरी उमीद की मिल गए तो जहां एक नई है जमी एक नया आसमा दर खुला रूह में अप्दिया राम का हर गड़ी हर जगा वहू आलेलुया अलेलुया, अलेलुया, अलेलुया चूलिया चूलिया ये सूने चूलिया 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 ये सूने चूलिया जुड़ गया जुड़ गी से दाया सिल सेला हर गड़ी हर जगा कऊ हालेलुया हलेलुया मसीही जीवन में हम फलवंत कैसे हो ये प्रश्न हर मसीही को अपने से पूछना चाहिए क्योंकि प्रभू का वचन बार बार याद दिलाता है कि हमारा जीवन फलवंत होना चाहिए फलवंत होना चाहिए ये बात कल हमने प्रभू के वचन से बहुत यदिक विस्तार में देखा आज उसका दूसरा भाग प्रभू के वचन से हम देखेंगे कि अपने व्यक्तिगत जीवन में हम फलवन्त कैसे हो और जैसा मैंने याद दिलाया था जब हम अपने व्यक्तिगत जीवन में फलवन्त होते हैं तब पवित्रात्मा स्वयम भी हमारे जीवन में फल प्रड्यूस करते हैं इसका मतलब यह हुआ कि एक विश्वासी के जीवन में दो प्रकार के फल होते हैं एक जब हम पवित्रात्मा पर आश्रित होकर अपने जीवन में समर्पन दिखाते हैं तब उसके द्वारा हम जो करते हैं और जब हम ये कारिय करते हैं तब पवित्रात्मा हमारे जीवन में जो अधिरिक्त फल प्रोड्यूस करते हैं हमारे जीवन में किस तरह से फलवंथ होना है इसके बारे में प्रभू के वचन में दर्जनों जग प्रभू ने कहा है लेकिन आज उसमें से एक सिर्फ एक ही portion है जो मैं आपके सामने pick up करना चाहता हूँ जो हम देखते हैं लूका के सुसमाचार, लूका रिचित सुसमाचार का 19 वाध्याए लूका रिचित सुसमाचार, 19 वाध्याए के बारहुए पद में हम देखते हैं प्रभु ईश्व ने कहा एक धनी मनिश दूर देश को चला जिससे के राजपद पाकर फिर से वापस आए प्रभु ने जो बहुत सारे उदाहरं दिये थे, जो उपमाएं दी थी, जो कहानियां सुनाई थी उन कहानियों में जो नायक है, जो शासक है, जो पिता है वो अकसर प्रभु की और इशारा करते हैं और यदि उस कहानि या उपमा या उस हुदाहरं का असली मतलब समझना है तो इस बात को मन में रखना होगा कि इसमें जो नायक है, वो प्रभु है आज हम जो कहानि बढ़ रहे हैं, या जो ब्रिश्टांप पड़ रहे हैं इसमें भी एक धनी मनश के बारे में हम देखते हैं जो दूर देश को चला ताकि राज़ पद पाकर फिर से आए धनी मनिश प्रभू है और दूर देश को चले गए मतलब देहदारी होकर इस जगत में आए जिससे की सूली पर अपना बलिदान मेरे आप के लिए अर्पित करके हमको पापों से छुडाके मुक्तिदाता बनकर पिता से राज़ पद पाएं इसके बारे में प्रभू के वचन में अन्य जगों पर और विस्तार से कहा गया है लेकिन हमारा में मुक्खी विशे वो नहीं है मुक्खी विशे आगे है लेकिन मुक्खी विशे की प्रिश्टबूमी समझना जरूरी है यहां प्रभू ने अपने मनिश्यावतार के बारे में बात कही है उसके बाद तेर्वे पद में हम देखते हैं उसने अपने दासों में से एक्शली इसका सही अनुवाद है गुलामों में से हिंदी बाइबल के अनुवाद के समय गुलाम शब्द के प्रयोग के बदले कई अनुआग जिनने किया उनने कई जगे दास शब्द का प्रयोग किया है लेकिन असल में ये गुलाम है अपने गुलामों में से दस को बुलाकर उन्हें दस महरें भी औरन से कहा मेरे लौट आने तक लेन देन करना, विनिमाय करना यहां दो तीन बातें याद रखने की हैं प्रभु के वच्छन में हिंदी में जो अनवाद है उसमें मोहर कहा गया है इंग्लिश अनवाद में कुछ और बहतर शब्द का उपयोग हुए वहां कहा गया है पाउंड, दस को बिलाकर दस पाउंड उनको दिया, मतलब हर एक लेक्टी को एक पाउंड दिया ग्रीक शब्द कुछ और है और इंग्लिश अनवाद लगभग सही है पाउंड करंसी के रूप में नहीं, वजन के रूप में एक पाउंड लगभग 450 ग्राम के बराबर होता है दो दिश्मलों, दो पाउंड एक किलो होता हम जानते हैं पॉंड की बात हो रही है और इंग्लिश में जो अन्वाद है उसमें उस पॉंड की चर्चा हुई है मतलब मालिक ने दासों को बुलाकर उनको लगबक 450 ग्राम का एक पिंड दिया चांदी का भी हो सकता है सोने का भी हो सकता है संभाव ने इस बात की है जब हम उस पूरी घटना को पढ़ते हैं तो यह स्पष्ट हो जाता है कि संभाव ने इस बात की है कि सोने का एक पिंड दिया सोने का आदा किलो यदि एक नौकर को दिया और उसे कहा कि जाके से विनिमे करो तो एक बात स्पष्ट है कि काफी बड़ी पून जी उस गुलाम को दी गई थी जिससे कि वो लिनिमे करे या व्यापार कर सके इन दिनों एक पौंड सोना यदि कोई खरीदना चाहे साड़े चार सो ग्राम सोना यदि कोई खरीदना चाहे या कोई बेचे तो बीस लाख रुपे के करीब उसकी हीमत होगी तो आज की जो वास्तविक मुद्रा है उस मुद्रा के हिसाब से कहा जाए तो इस संसार के शाश्वत मालिक ने मैं और आप जो उनके गुलाम है बच्चे हैं उसके साथ साथ गुलाम भी हैं हम सब को एक बहुत बड़ी पूंजी दी या एक बहुत बड़ी पूंजी का निवेश डिपॉजिट हमारे जीवन में किया और हमको जो समय दिया गया है उस समय में लेन देन करने को कहा है इसकी भी एक प्रिष्ट भूमी है ग्यारुए पद में हम देखते हैं जारुए पद में हम देखते हैं जब वे बापे सुन रहे थे तो प्रभू ने एक ब्रिष्टात कहा इसलिए कि जब वो यरिशलेम के निकट थे तो वे लोग शिश्य समझते थे कि पदमेश्वर के राजी अभी प्रगट हुआ जाता है प्रभू उनको बताना चाते थे कि पदमेश्वर के राजी अभी नहीं प्रगट होगा अभी कुछ समय है और ये समय प्रभू ने इसलिए निक किया है जिससे कि प्रभू के बच्चे उनको जो पूंजी दी गई है उस पूंजी से लेन देन करें विनिमे करें और पूंजी और अदिक अपने जीवन में कमाएं तो आज जो प्रश्ण प्रभु के वचन के संदर्व में हम देख रहे हैं वो प्रश्ण ये है कि प्रतिविन के जीवन में हम फल्वंथ कैसे हो जैसा मैंने यह आप दिलाया प्रभु आपने जीवन में फल्वंथ होने के बारे में दरजनो स्टेटमेंट या कथन प्रभू के वचन में हम पढ़ते हैं जिसमें सिर्फ एक कथन मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ और वो कथन ये है या स्टेटमेंट या वाग्या ये है तुम्हारे जीवन में मैंने जो निवेश किया है जो इन्वेस्मेंट किया है उससे जिन्दगी भाग जब तक मैं वापस ना हूँ मतलब जब तक हमारा जीवन समापत नहीं होता है तब तक उससे विनिमे करो प्री भाईयों और बहनों आज जब हम प्रभू के वचन के समक्ष बैठे हुए हैं तो पहली बात मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि जिस ठंड मैंने और आपने प्रभू ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया उसी ठंड प्रभू ने ना केवल हमारे पाप माफ कर दिये ना केवल हमको शाश्वत जीवन दिया बलकि मुझे और आपको लेकर प्रभू के शरीर के अंग बनाया और अंग बनाने के साथ साथ हम में से हर एक के जीवन में कई प्रकार के निवेश किये जिसमें से एक निवेश के बारे में हम पढ़ते हैं पहला कुरंतियों 11 अधियाए में पहला कुरंतियों 11 अधियाए में जहां पवित्रा आत्मा के 32 में के बारे में कहा गया है उसी अधियाए को आगे पढ़ेंगे तो वहां प्रभू का वचन सपश्टतिया कहता है कि एक वेक्ति को इस आत्मा के द्वारा फलानी चीज दी जाती है, दूसरे वेक्ति को फलानी चीज दी जाती है, जिससे कि हम सब उसका उपयोग कर सके। तो जिस ठ्षंड मैंने और आपने प्रभु ईश्यो को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया, उसी ठ्षंड पवित्र आत्मा ने मेरे और आपके जीवन में पहला कुरिंतियों 11 के हिसाब से कम से कम एक आत्मिक वर्दान दिया जो प्रभु का निवेश है हमारे जीवन मे जैसा मैंने कहा और भी काफी सारे निवेश है लेकिन आज मैं सिर्फ एक निवेश के बारे में बताना चाहता हूँ, वो है पवित्रात्मा के द्वारा आपको दिया गया आत्मिक वर्दान और प्रभु का कहना है कि उस आत्मिक परदान का हम सहीरीती से उपयोग करें पहला पत्रस, चौथे अध्याय के दस्वे पद में साफ साफ लिखा है कि उसका उपयोग हम करें ठीक है? तो स्वामी ने दे दिया, बुला मेरे लोटाने तक लेन देन करना ठीक है? अच्छा, चौध हुए पद में हम देखते हैं, परंतो उसके नगर के रहने वाले उससे बैर रखते थे और उसके पीछे दूतों से कहला भेजा कि हम नहीं चाते कि वो हम पर राज्य करें ये संसार की रीती है, ये गुलाम प्रभू की संतान थे, नगर के लोग कौन थे? नगर के लोग वे मसीही हो सकते हैं, जो नाम के मसीही हैं, लेकिन जिननोंने कभी प्रभू को ग्रहन नहीं किया, इसलिए ना तो प्रभू की संतान है, ना प्रभू के गुलाम है, नगर के लोग गैरमसीही लोग भी हो सकते हैं, जिनने कभी प्रभु को ग्रहन ही नहीं किया, वे लोग नहीं चाहते हैं कि प्रभु का जो सनातन राज्य है, उस राज्य को प्रभु हमेशा सदा सरवदा के लिए राज्य करने के लिए वापस पधारें, जाने के बाद वापस पधार लेकिन मुख्य विशे वो नहीं है मुख्य विशे पंद्रिवे पद में हम पढ़ते हैं जब वो राजपद पाकर लौट आया मैं आगे बढ़ने से पहले जो राई याद दिला दूँ संसार में हमारे आपस पास जो कुछ हो रहा है वो इस बात को याद दिलाता है कि प्रभु ये शुके वापस आने का समय प्रती दिन निकट होता जा रहा है इसलिए हमें तयारी रहनी है राजपत पाने के बाद यहां स्वामी लोट आया मेरे और आपके प्रभु भी जब सही समय होगा तब लोट कर आएंगे अपने दासों को जिन्हें रोकड भी थी उन्हें अपने पास बुलाया ताकि मालुम करें कि उन्हें लेन देन से क्या क्या कमाया प्रभु के वचन का हर शब्द महतुपूर्ण है प्रभु ने यहां प्रभु का वचन ये नहीं कहता कि उनको बुलाके उनसे मालुम करना चाहा कि कुछ कमाया है या नहीं, जी नहीं, कुछ कमाया है या नहीं का तो सवाली नहीं है, यतनी बड़ी पूंजी जब दे दी गई है, तो यकीन मानिये कि कोई भी व्यक्ति उस पूंजी से व्यापार कर सकता है, कमा सकता है, और इसलिए कमाया या नहीं? वहाँ सवाल यह नहीं है. सवाल यह है, क्या कमाया? कितना कमाया? तब पहले ने आकर कहा, ए स्वामी, आपके, आपने जो मोहर मुझे दिया था, मतलब जो पिंड सोने का मुझे दिया था, उससे दस और मोहरे कमाई हैं, मतलब आपने मेरे जीवन में एक निवेश किया था प्रभू और मैंने इतनी महनत की मैं इतना फल मंत हुआ प्रभू कि दस कुना फल आज आपके सामने रखने के लिए है पेश करने के लिए है प्रभू ने कहा ए उतमदास तुझे धन्य है तो बहुत ही थोड़े में विश्वासी निकला आप दस नगरों पर अधिकार रख दूसरे ने आकर कहा स्वामी तेरी महर से पांच और महरे कमाई है उसने कहा तू भी पांच नगरों पर हाकिन हो जा देखिए दूसरे वाले से ये नहीं कहा कि अच्छा उसने तो दस कमाई और तूमने सुर्फ पांच ही कमाई क्या जी नहीं प्रभु सॉयम जानते हैं कि जब हम अपने जीवन में फल लाते हैं तब सब विश्वासियों के जीवन में फल एक जैसा नहीं होता है सब विश्वासियों के जीवन में फल अगर अलग अलग प्रकार के रूटे हैं प्रभू तो ये देखना चाहते हैं कि फल लाते हैं हम फल लाते हैं या नहीं लाते इस बात को याद रखें कि हमारा ये जीवन प्रभू के द्वारा एक परीच्छा का समय है हम साब जानते हैं बैंकों में probationary officer होते हैं और जैसे ही BSC, MSC कर लेते हैं बहुत सारे जवान लोग probationary officer का exam देते हैं क्योंकि वो बहुत ही आकरशक post समझी जाती है probationary का मतलब क्या है? जाच के लिए, probationary officer कौन है जिसको जाच के लिए नियुक किया गया है कि भहिया यह officer का काम कर सकता है या नहीं कर सकता है बड़ी कठिन परीच्छा होती है, उसके बाद interview भी होता है और जब सारी परीच्छा दे देते हैं, interview हो जाता है सीदे सीदे उनको अफसर थोड़ी appointment किया जाता है इतनी कठिन परीच्छा से होकर, testing से होकर गुजरने के बावजूद उनको probationary officer रखा जाता है और जब उनका training period खतम हो जाता है, तब उनकी जाच होती है इसी तरह से, सारे विश्वासियों को मैं याद दिलाना चाहता हूँ जो बच्चे आज प्रभू का वचन सुन रहे हो, उनको भी मैं याद दिलाना चाहता हूँ मेरे आपके जीवन में, प्रभू ने मुझे आपको जो समय दिया है चाहे नोकरी हो, बिस्नस हो, प्रभू की सेवा हो, या रिटायर्ड हो, या ग्रह संचालन आपकी जिम्मेदारी हो या यदि आप विद्यार्थी हो, इस अवस्था में प्रभू ने आपको जो समय दिया है वो समय इस बात को याद रखें कि ये जाच का समय है ये दियारती हो तो विद्यारती जीवन में ही प्रभू आपको जाच रहें ये पढ़ता है क्या ये लिखता है क्या ये इस बात को समझता है क्या कि ये मेरा बच्चा है और इस कारें इसे अपने जीवन में इतनी महनत करनी चाहिए कि श्रेष्ट से श्रेष्ट पोजिशन पर वो पहुंच सके उसे ये बात समझनी चाहिए कि अच्छी पढ़ाई के द्वारा भी वो मेरे नाम की महीमा कर रहा है इसलिए जो बच्चे जो विद्यारती लोग स्कूल के और कॉलेज के विद्यारती आज प्रभु का वचन सुन रहे हैं उनको मैं याद दिलाना चाहता हूं मेरे प्री बच्चे मेरे प्री युवा भाई या युवा बहन यदि तुम पढ़ाई कर रहे हो तो ऐसी पढ़ाई करो कि सरवेश्रेष्ट रिजल्ट आए क्योंकि ये भी तुमारे जीवन में प्रोबेशन के लिए प्रभु ये मुझे आपको याद दिलाता है कि प्रभु ने मेरे आपके जीवन में जो निवेश किया है जो आत्मिक वर्दान का निवेश किया है उसका उपयोग सही तरीके से करना है आत्मिक वर्दानों के बारे में दो-चार शब्द कुछ और देर के बाद मैं बोलूँगा अभ ये स्वामी देख ये तेरी महर है जिसे मैंने अंगोच्छे में बांध रखी तीसरे दास्क उसने कुछ नहीं किया निकम्मा था नकारा था और प्रभु ने तो बहुत ही कड़ाई से बहुत कड़े शब्दों में उसकी निंदा की है वो ना केवल उसने कुछ नहीं कमाया मालिक के पास आकर है प्रभु संसार के शाश्वत सृष्टि करता मुझसे बड़ी गल्पी हो गई मुझे नहीं मालूम था प्रभु की कैसे विनिमय करूं इसलिए प्रभु मैंने उसे हटा कर रख दिया था मुझसे कुछ नहीं हो पाया प्रभु ये बोलने के बदले वो ना केवल उस पैसे को बिना विनिमय के वापस कर रहा है उसकी द्रिश्टता देखिए जो मलिक की बुराई करता है देखिए यहां पढ़ते हैं 241 पद में मैं आपसे डरता था इसलिए कि आप कटोर मनिश हैं जो आपने नहीं रखा उसे उठा लेते हैं और जो आपने नह नहीं बोया उसे काटते हैं देखिए इस तरह के जो प्रयोग हैं जो आपने नहीं रखा उसे उठा लेते हैं जो आपने नहीं बोया वो काट लेते हैं ये वाक्य सामानेतया डिक्टेटर जो होते हैं ताना शाह उन लोगों के लिए ये वाक्य या ये शब्द यूस किये जाते हैं, मैं और आप एक प्रजा तंत्र में रह रहे हैं, इसलिए मैं और आप इसका मतलब नहीं समझते हैं, आज से सो साल पहले जब हिंदुस्तान या हिंदुस्तान पर ताना शाहों का राज्य था, उस समय सारे हिंदुस्तान में जमीदार लोग हुआ करते थे, पूरे दख्षिन से लेकर उत्तर तक जमीदार हुआ करते थे और इन जमीदारों के आदत थी जाते जाते किसी गरीब के खेत में अच्छे फल दिखाई दिये या अच्छी फसल दिखाई दी तो जाकर अपने दासों से कहते थे जाओ फलाने खेत में से, फलाने काट के ले आओ, कोई प्रश्ण नहीं पूछ सकता था। मैं इस समय आप लोगों से डाही हजार किलोमीकर के करीब दूर हूँ, ये प्रदेश इसी तरह से जमीनदारों के द्वारे नियंतरित प्रदेश था। गुलामों को थोड़ी सी जमीन दे दी जाती थी, गरीबों को खेती करो। लेकिन अक्सर मालिक का दिल, मान लीजिये, किसी चीच पर आ जाए, कटवा लेते थे। तो यहां ये जो दास इशारा कर रहा है, ये जमीनदारों की तरफ है, कि आपने जो खेती नहीं की, आप उसे काट लेते हैं। आपने जो बोया नहीं उसे काटते हैं, मतलब आपकी खेती नहीं, खेती मैंने की। और समय आने पर मुझ गरीब को नहीं मिला, आपने उसको काट कर ले लिया। जो तुने नहीं रखा है उसे उठा लेता है, मतलब तु लूट लेता है, तु लूटे रहा है। इस संसार के जो तानाशा लोग हैं जो एक आदिपती लोग हैं वे लोग इस तरह से करते हैं लेकिन इस संसार का सुरिष्टि करता जिनों ने अपने स्वयम के जीवन को मेरे आप के लिए सूली पर दे दिया उस व्यक्ती से जब हम बात करते हैं तो एक तानाशा के रूप में उस व्यक्ती को अभी संबोधित करें ये हमारे आत्मिक जीवन में एक बहुत बड़ा गुना है पाप है लेकिन मैं और आप यदि अपने जीवन में प्रभु ने मेरे आपके जीवन में जो निवेश किया है उसको बिना पहचाने उसका यदि दुर बिनियोग करते हैं तो फाइनली हम प्रभु से जब आपस में बात्चित करते हैं तब है प्रभु मेरी कमजोरी के लिए मुझे माफ कीजिए बोलने के बदले हम प्रभु को दोश लगाते हैं जो मसीही अपनी जीवन में फल्मत नहीं होता है वो अपनी सारी कमजोरीयों के लिए अपनी सारी गल्पियों के लिए अक्सर प्रभु को दोशी ठहराता है प्रभु का वचन साफ साफ यह बात कहता है 22 पत्मे हम देखते हैं स्वामी ने कहा है दुष्ट दास तुमारे मुझे मैं तुमको दोशी ठाराता हूँ तुम मुझे जानता था कि कटोर मनिश्व एक्चले ऐसा नहीं है दास ने प्रभू के विरुद दोशार ओपन किया था लेकिन प्रभू मान के चलते हैं तुमने जो बोला मान के चलो कि वो सही है वैसे तो तुम गलत बोल रहे हैं लेकिन तुम जो बोल रहे हैं मान के चलो कि वो सही है तो जो मैंने नहीं रखा उसे उठा लेता हूँ और जो मैंने नहीं गोया उसे काटता हूँ तो तुने मेरे रूपे कोठी में क्यों नहीं रख दिये उस जमाने में प्रभू इश्यों के जमाने में जो बैंक था उसे सर्राफ लोग जो सोने चांदी का व्यावाब जो बिसनस करते हैं वो लोग हैं जो ब्याज पर पैसा देते थे ब्याज पर पैसा उठा लेते थे और जिनको आप सोने का पिंड ले जा कर दें तो वो आपको रसीद दे देंगे और हर साल उस सोने पर आपको ब्याज देंगे तो प्रभू के कहने का मतलब यह था कि यदि मैं दुष्ठ हूं, मानलो तुमारे कहना सही है और यदि मैं दुष्ठ हूं, मैं यदि लुटे रहा हूं तो तुने वो पैसा क्यों नहीं ब्याज पर उठा दिया तुझे बिजनस करने की जरूरत नहीं है सर्रापम को दे जाता, वो लग बिजनस करते मैं आकर ब्याज समेत ले लेता प्री भाईयों और प्री बहनों यहां दो चार बातें आगे बढ़ने से पहले समझना जरूरी है यदि हम अपने जीवन में प्रभु के प्रती समर्पन दिखाने के बदले फलवंत होने के बदले यदि जीवन बर निश्क्रिय और निश्फल रहे तो हमारे जीवन में हमने जो गल्पी की है हमने जो लापरवाही की है उसके कारण अपने आपको धर्मी ठहराने के लिए स्वामी को दोश देने की आदत या दोश देने की टेंडेंसी हमारे अंदर आ जाती है आज आगे बढ़ने से पहले एक प्रश्न मैं पूछूँ एक या दो प्रश्न प्रीभाई या बहन आपके जीवन में जो हो रहा है उसके लिए आपने कभी प्रत्यछ रूप 세 दूसरे के सामने या परोथ रूप سے मनी मन प्रभू को दोश दिया है क्या मैं यह नहीं पूछ रहा कि हे प्रभू आप तो गढड़भ करते हैं और आपने मेरा जीवन बरबाद करते हैं यह नहीं क्या आपने अपने जीवन में कभी ये प्रशन पूछा है है प्रभू, मेरे ही जीवन में से क्यों, मुझे ही ये सारी तकलीफें क्यों हो रहे हैं, मेरे ही जीवन में ये परेशानी है, क्यों हो रहे हैं, कभी पूछा है क्या, देखे, मैं जो प्रशन आपके सामने रख रहा किंदी में मेरे जीवन में क्यों और मेरे ही जीवन में क्यों दोनों में बहुत फरक है जब मेरे जीवन में कोई परिशानी आती है मैं यदि प्रभु से पूछू प्रभु मेरे जीवन में क्यों परिशानी आपने भेजी है वो एक सही प्रशन है लेकिन यदि मैं पूछा हूँ प्रभू मेरे ही जीवन में क्यों वो एक गलत प्रशन है दोनों का अमतर हम समझ ले हम ऐसे किसी ने कभी मनी मन प्रभू से पूछा है क्या प्रभू मेरे ही जीवन में क्यों उसको देखे, उसको देखे, उसको देखे, उसकी क्या विशेषता है, मेरी जीवन में क्यों, यह प्रशन कभी ना पूछे, यदि यह प्रशन हमारे मन में आता है, तो उसका मतलब है, कि हम अपने जीवन में पल्वंत नहीं है, ठीक है, स्वामी ने कहा कि उसको इंवेस्ट क उन्हें ने कहा स्वामी उसके पास दस महरे हैं, मैं तुम से कहता हूँ, ये आत्मी जीवन के एक बहुत बड़ा शाश्वत नियम है, जो प्रभु ने आगे, आगे के पद में कहा है, मैं तुम से कहता हूँ, जिसके पास है, उसे दिया जाएगा। जिसके पास नहीं है, उसके पास जो है, वो भी ले लिया जाएगा, या छीन लिया जाएगा। प्रेभाईयों बहनों, आज के संदेश के बाद, थोड़ा स्व समय, प्रभु का वचन खोई कर, पहला कुरिंथियों 11 अध्वै को शुरू से पढ़ें। वहाँ पर आत्मिक वर्दानों की एक सूची दी गई एक लिस्ट है। पहला पत्रस, चार खोल कर, दस्वें पत्से जरा आगे पढ़ें। वहाँ आत्मिक वर्दानों की एक सूची दी गई है, एक लिस्ट है। ये वर्दान हमें से हर व्यक्ति को दिये गए हैं। ये है वो निठित, वो निवेश जो प्रभू ने मेरे आपके जीवन में किया है। ये जो आत्मिक वर्दान है, इसको लेकर प्रभू ने उससे विनिमे करने को कहा है, सही रिती से विनिमे करके हमें प्रभू के लिए फल लाना है। एक का पांच, एक का दस और एक का सौ करना है, यही है फल। आज जरा कुछ खणों के लिए अपने जीवन को मुड़कर जाचें। प्रभू इशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन करने के बाद, आपके जीवन में कितने दिन बीट गए, कितने महीने, कितने साल, कितनी दशाब्यां बीट गए, इतने सालों के बीट जाने के बावजूद, हम में से कितने लोग हैं जिनने अपने जीवन में प्रभू के द्वारा दिये गए, उस निखेप को, उस निवेश को समझा है। प्रभू का वचन स्पश्टतिया कहता है, किसी को टीचिंग का वर्दान दिया गया है, किसी को दूसरों के मदद करने का वर्दान दिया गया है, किसी को प्राटन करने का वर्दान है, किसी को देने का वर्दान है, और भी बहुत सारे वर्दान महां लिस्ट में बताएगे पहला पत्रस चोथा त्याय खोल कर दस्वेंपत से आगे पढ़ेंगे तो वहाँ पता चलता है कि इवन वार्तालाप जब हम बात्चित करते हैं तो इवन बात्चित करने के लिए प्रभू की कृपा हमको दी गई है जिससे कि प्रभू का बच्चा या प्रभू की पुत्री जब मुझ खोले तो लोगों को ऐसा लगे कि यह तो प्रभू हमसे बात कर रहे हैं आप पूछेंगे ब्रदर आप कहां उची हाई फंडा लाए ऐसा कोई हो सकता है क्या की कोई मनिश नशर मनिश मुझ खोल कर बात करे और लोगों को लगे कि यह तो प्रमिशर बोल रहे हैं जी हाँ मैं कोई उची चीज नहीं बोल रहा मैंने अपने स्वैम के जीवन में ऐसे कई विश्वासियों को देखा है जो जब मूँ खोल कर बोलते हैं या बोलते थे ऐसे भी कई हैं जो गुजर गए हैं बोलते थे तो सुनने वालों को वाकई में लगता था कि प्रभू बोल रहे हैं आप मैंसे शायद कई लोगों ने Salvation Army का नाम सुना होगा ये एक मसीही संप्रदाय है जो ऐसा मेरा अनुमान है कि लगभग 80 साल के आसपास 90 साल पहले चालू हुआ था ये लोग Salvation Army के लोग सडकों पर जाकर खासकर शराब खानों के पास जाकर खड़े होकर गाना गाने के बाद प्रभू का संदेश सुनाते थे उसका जो स्थापत था General William Booth उस व्यक्ति के बारे में कहा जाता है कि जब William Booth मूँ खोलकर बोलते थे तो लोगों को ऐसा लगता था जैसे प्रभू ईश्यू स्वैम बोल रहे हो तो ये तो हो गए एक एतिहासिक फिगर मैं इन दिनों जिस गाव में रहता हूँ यहां से एक पचास किलोमेटर दूर प्रभू के एक महान दास्ते सी टी मताई बहुत छोटी उमर में गुजर गए उनके बारे में कहा जाता था कि साठशाथ प्रभू हमारे बीच में उनके द्वारा पधारे है मैंने उनका नाम इसली लिये कि जो लोग आज संदे सुन रहे इन मेंसे कि कई लोगों नने सीटी मताई का नाम सुना होगा आज भी मैं ऐसे कई मसीही लोगों को जानता हूं जो जैन दफ्तरों में काम करते हैं जिस बिजनस में रहते हैं जिस अडोस-पडोस में रहते हैं वहाँ पर दूसरे लोग उनके बारे में पूछो फलाने को जानते हो क्या? एकदम से उनका रविया मुख मुद्रा बदल जाती है रे वो? वो तो मुख खोल के उनकी वानी जब मुख से आती है तो ऐसा लगता है जैसे परमात्मा की वानी सुन रहे हैं मैंने मधिप्रदेश, उतरप्रदेश आदी में कई मसीहों के बारे में गयर मसीहों से ये गवाही सुनी है तो जब प्रभु का वचन कहता है पहला पत्रस दस्वे चौते अध्याय में कि कोई बोले तो इस तरह से बोले जैसे प्रभु के वीवित प्रकार के भंडारियों में से कोई बोल रहा है तो ये कोई सैध्धांतिक बात नहीं है मेरे आपके जीवन में इवन हम बोलते हैं तो हमारी वानी के द्वारा वो फल दिखना चाहिए ऐसा प्रभु का वच्छन हमको याद दिलाता है आज जरा कुछ छणों के लिए एक बार और अपने आपको मुड कर देखें आपने प्रभु ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड किया कितने साल हो गए इतने सालों में आपने आपका जो आत्मिक वर्दान है उसे पहचाना है कि आप पूछेंगे एक बार और जरा बता दीजिए आत्मिक वर्दान क्या है जिस च्छन हम रभु ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड करते हैं उस समय पवित्रात्मा हमको एक विशेष दान या योगिता देते हैं हमारी जो स्वाभाविक योगिता है उससे इसका कोई लेंदेन नहीं है हो सकता है दोने एक ही एरिया में हो जैसे मुझे प्रभु ईशु ने पवित्रात्मा ने जब मैंने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंड किया तब टीचिंग का आत्मिक वर्दान दिया स्वाभाग यसे मैं एक पब्लिक वक्ता भी हूँ इद्यारती जीवन से तो मेरी जो स्वाभावी क्योगिता है और प्रभु ने मुझे जो गिफ्ट दिया है ये एक दूसरे के एक ही दूसरे की एरिया में है लेकिन स्वाभावी क्रूप से मुझे अपने माबाप से जो गिफ्ट मिला है और पवित्रात्मा से जो टीचिंग का गिफ्ट मिला है ये एक नहीं है, ये अलग अलग चीज़ें है अमे से हर व्यक्ति को कम से कम एक वर्दन मिला है आप कहेंगे कि ब्रदर ऐसा नहीं है मैं तो एक बहुती दीन ही विश्वासी हूँ मुझे प्रभू ने किसी तरह का कोई वर्दन नहीं दिया है प्रभू या ब्रदर प्रभू से भी ये प्रार्थना करते हैं तब लोग कहते हैं प्रभू, आपने मुझे कुछ नहीं दिया मुझे से जब बात करते हैं, आपस में जब बात करते हैं ब्रदर प्रभू ने मुझे कुछ नहीं दिया ऐसा नहीं है पहला पत्रस चौते अध्याय के दस्वे पत को आज समय मिलने पर जरा खोल कर देख लीजे वहाँ साफ साफ लिखा है जिस जिस को जो जो वर्दान मिला है वहाँ ये नहीं लिखा है कि यदि किसी को वर्दान मिला है जी नहीं प्रभु का वचन कहता है जिसको जो जो वरदान मिला है वो इसको उप्योग करे तो कभी ये नखें कि मुझे कोई वरदान नहीं मिला है प्रभु कभी एक दूसरे से ना बोले brother, sister मुझे प्रभु ने कुछ नहीं दिया है मैं तो एक दीन ही इश्वासी में नो दीन ही इन होंगे लेकिन वर्दान जरूर मिला है ठीक है उस वर्दान को पहचानने की कोशिश करे आप पूछेंगे कैसे पहचानेंगे जिसने भी प्रभु ईश्व को मुक्तिदाता के रूप में ग्रंड किया है जब वो व्यक्ति प्रभु के वचन के पाठ के द्वारा प्रार्थना के द्वारा इश्वासियों के साथ संगती के द्वारा अपने आत्मिक जीवन में प्रोग्रस करता है तो उसका जो आत्मिक वर्दान है वो अपने आप व्यक्ट हो जाता है, अपने आप स्पष्ट हो जाता है मेरा आत्मिक परदान टीचिंग है ये मैं पहचानू उसके पहली मेरी मंडली के लोगों ने पहचाना था उस समय मैं B.S.E. का विद्यारती था आप लोगों के पास ग्वालियर में मेरी पढ़ाई हुई ग्वालियर में जो मंडली थी, उसके जो मुखिये लोग थे जो एल्डर्स, उनने इस बात का पहचाना की प्रभू ने मुझे प्रभू के बचन को सिखाने का गिफ्ट दिया है पहचान कर उनने मुझे उसके लिए बार बार आउसर दिये और जब भी आउसर मिलता था, मैं बार बार डर के मारे उससे हटने की कोशिश करता था कि इस चर्च में एक से एक बड़े जो एल्डर्स और बाइबल टीचर्स हैं अपने दासों के द्वारा, अपने एल्डर्स को द्वारा ये स्पष्ट किया है कि प्रभू ने मुझे वर्दान दिया है तो जब हम अपने जीवन में प्रभू के वचन को परियाप्त समय देते हैं प्राखना में समय बिताते हैं प्रभु के वचन पर जुगाली करते हैं और एक स्थानी कलीसिया में सक्रिय रहते हैं तो दीरे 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 हमारा आत्मिक परदान हम पर स्पष्ट हो जाएगा लेकिन उसके साथ साथ एक और बात हमारी वाणी हर मसीह की वाणी प्रभु के द करते हैं तब जब हिसाब की बात आती है प्रभू जब पूछते हैं कि बेटा बिटिया क्या हुआ तब हम प्रभू मुझसे गल्पी हो गई मुझे दुपारे एक आउसर दीजे ये कहने के बदले हम प्रभू की गुराई करते हैं याद रखे आत्मिक जिवन में एक शाज़वत प्रिंशिपल है जिसके पास है उसे दिया जएगा जिसके पास नहीं है उससे वो ले लिया जाएगा कई बार जिश्वासी लोग मुझसे पूछते है फलाने को देखो उसकी क्या योग्यता है लेकिन पता नहीं क्या बात है प्रभू उसको कितना नुग्रत दे रहे फलानी बेहन को देख लो उसके क्या है लेकिन पता नहीं प्रभू का वचन उसका जवाब देता है मुझसे पूछने की जर्रत नहीं है आपस में एक दूसरे से पूछने की जर्रत प्रभू का वचन पश्टतया कहता है जिसके पास है उसको और दिया जाएगा जिसके पास नहीं है उसके पास जो है वो भी ले लिया जाएगा तो जब हम फलवंत भाईयों को देखते हैं फलवंत बहनों को देखते हैं तब उसको क्यों उसको क्यों उसको क्यों ये पूछने के बदले प्रभू से पूछें कि है प्रभू मैं भी उस भाई या बहन के समान फल्वंद हो जाओं उसके लिए मुझे क्या करना है ये अपने आत्मा के द्वारा और अपने वचन के द्वारा मुझे समझाईए प्रभू जिससे कि मैं अपने जीवन में और फल्वंद बंस हो इस कहानी को जो प्रभू ने लोगों के सामने रखा या प्रिष्टांप रखा उसकी प्रिष्ट भूमी थी अब जरा थोड़े से दिर के लिए वो प्रिष्ट भूमी देखें तो विशे और स्पष्ट हो जाएगा हम लूका रिचित सुस्माचारों इसमे अध्याय से पढ़ रहे हैं वहाँ शुरू में हम देखते हैं पहले पद में प्रभू ये रिहों में प्रवेश करके जा रहे थे और देखो जकई नामे एक मनिश था जो चुंगी लेने वालों का सरदार था धनी था प्रभू ये इशु जब संसार में थे उस समय ये चुंगी लेने वाले उस समाच के नंबर वन गुंडे लुचे और बदमाश लोग होते थे इसलिए जब प्रभू चुंगी लेने वालों के साथ खाना खाते थे तो दूसरे लोग बड़ा बुरा मानते थे क्योंकि ये समाच के सबसे बुरे किस्म के हिंसक लोग होते थे लेकिन ये जो जखेई नाम का व्यक्ति है जिन्दे के पर इस तरह से गुंडाई लुचाई लूट करने के बाद उसके मन में प्रभू के प्रती एक आकरशन आया और उसका परिणाम क्या हुआ पांचवे पत के आकर में हम देखते हैं आज मुझे तेरे घर में रहना आवश्य है प्रभू ने समझा कि इस येक्ति का दिल बदल गया है मुझे इसके घर में जाना है और इसलिए प्रभु ने उससे कहा कि आज तेरे घर में रहना जिरूरी है उसके बाद क्या हुआ? प्रभु जक्कई के घर में गए जक्कई ने वहाँ पर एक बहुत बड़े फीस्ट का अरेंजमेंट किया सात्वे पद में हम देखते हैं यह देखकर सब लोग कुड़ कुड़ा कर कहने लगे वो तो एक पापी मनिश के घर में उतरा है देखे एक यक्ती के जीवन में जो रूपांतर हुआ है और रूपांतर के बाद उसके जीवन में जो फल आता है उसको कई बार दूसरे लोग जिनको ऐसा लगता है कि मैं तो बहुत श्याना हूँ वो लोग नहीं समझ पाते हैं यही यहाँ पर घटना हो रही थी आठवे पद में हम देखते हैं जकई ने खड़े होकर प्रभू से कहा है प्रभू देखिए मैं अपनी आधी संपती कंगालों कर देता हूँ जो आपनी इस जिन्दगी पर लुटे रहा था आज अचानत उसके दिल में ऐसा परिवर्तनाय कि आधी संपती बांट रहा है बाकि आधी संपती के और अखली भईया पूरा क्यों ने बांट दिया उसको जीना है इसलिए थोड़ी संपती तो वो रखेगा इतने इन्यागे उसने एक स्टेटमेंट और दिया यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके लिया है तो चो गुना फिर दूंगा तो आधी संपती तो ऐसे भाट दी आधी संपती इसलिए रखे कि थोड़े से उसका काम चले और यदि उसने अन्याय से किसी का कुछ ले लिया तो चार भुना वो वापस करे तो ये भाई और बहनों एक लुटेरे के जीवन में रूपांतर होने के बाद ये फल नहीं और क्या है हमें से हर येक्टी के जीवन में फल अलग-अलग तरीके से दिखता है जो लुटे रहा था जब उसने उस लूट में से आदा बांट दिया और हर एक से कहा कि अन्याय से मैंने किसी का कुछ लिया है मैं चौग ना तुमको दे दूँगा तो उस शहर के सभी लोग महां आके खड़े हो गए होंगे उन सब को देने के बाद शायद उसको खाने लाइक पैसा भी नहीं बचा होगा फिर से मैं पूछना चाहता हूँ एक येक्टी ने प्रभू को अपना मुक्तिदाता माना प्रभू का बच्चा बन गया प्रभू का गुलाम बन गया तो प्रभू उसने अपने जीवन में ये फल नहीं तो और क्या किया है हम में से हर एक जीवन में फल अलग अलग तरीके से आता है ये मैंने जो प्रष्टपूमी पढ़के आपको सुनाई उसके पीछे कारण है हम में से हर व्यक्ति को समझना चाहिए कि हर एक के जीवन में फल एक समान नहीं होता है फल अलग अलग तरीके से आता है लेकिन फल आये उसके लिए हमें पहले ये समझना पढ़ेगा कि प्रभू ने हमारे जीवन में एक निवेश किया है एक निठ्षेट किया है जके नी इस बात को समझा कि भले अन्याए से मैंने सब कमाया हो अब मेरा जीवन प्रभू का है इसलिए मेरे जीवन में जो भी धना आया है वो भी प्रभू का है और मैं आदी संपत्ती तो immediately बाट दूँगा बाकी आभी का उपयोग रोटी खाने के लिए और जिनको भी मैंने लूटा है उनको चौगना देने के लिए बाकी रखूँगा इस संदर में मैं एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ हमें से हर व्यक्ती के अलग-अलग प्रिष्ठ भूमी है अलग-अलग बैक्ग्राउंड है हमारा बैक्ग्राउंड हमें अलग-अलग कामों के लिए तयार करता है जकई धनी था जब उसने प्रभू इश्यों के द्वारा उद्धार और नया जीवन पाया तो उसने इस बात को पहचाना कि उसका जो बैक्ग्राउंड है उसकी जो प्रिष्ठ भूमी है उसका उपयोग प्रभू के लिए करना है मैं जिन्दगी बड़ अध्यापक रहा प्रभू की सेवा में आने से पहले सेक्यूलर अध्यापक था प्रभू की सेवा में आने के बाद भी कई बैबल स्कूलों में अध्यापक रहा मुझे बात समझनी चाहिए कि वो मेरी जो प्रिष्ठ भूमी है उसका उपयोग मुझे फल लाने के लिए करना है ना केवल मुझे अपने आत्मिक वर्दान का उपयोग करना है अपनी प्रिष्ठ भूमी का उपयोग भी फल लाने के लिए करना है कल को मान लीजिए एक एक्टिया आके मुझे से कहता है आपने जिन्दगी भर फियोलोजी पढ़ाई मैं भी एक अच्छा ध्यापक बनना चाहता हूँ यदि मैं सोचूँ कि भईया इसको यदि मैं सारे जो कुछ मैंने पढ़ा है वो पता दूँगा तो कल कहीं ये मुझे से भी पढ़ाना हो जाए और इसलिए मैं उसको थोड़ा बहुत बताऊं लेकिन उसको आगे बढ़ने से रोकूं बहुत बड़ी गल्ती मैं कर रहा हूँ जकरी ने हिसाब नहीं लगाए कि मैं लोगों को आदी संपत्ती तो लूट जो है उसको बांट भी बाकी आदी से लोगों को चौग उनसे जो लूटा है उसका चार गुना दूँगा तब आद में रोटी के लाएक पैसा बचेगा ये नहीं बचेगा उसने नहीं सोचा मैं और आप अपनी प्रिष्ट भूमी के दोरा भी दोसरों की जब मदद करेंगे तब कभी ये नहीं सोचना चाहिए भी ये मेरे पास कुछ बचेगा या नहीं बचेगा आप पूछेंगे ऐसा भी होता है कैसा होता है कई बार होता है जब लोग आकर हमसे सीखने की कोशिश करते हैं लेकिन उनका मन कुछ और होता है कोई बात नहीं ये ना सोचें कि भई मैं कंगाल हो जाँगा, जी नहीं, आप जो कुछ दे सकते हैं, देते चले जाएए उसके अलावा हमारा आत्मिक वर्दान जो है उसका उपयोग, जब भी, जो भी, जहां भी आउसर है उसका उपयोग करें अब इसको जराब बांट के दो-चार कैटेगरीज मैं बताना चाहता हूँ, आज का संदेश कतम करने से पहले आज प्रभु का वचन जो लोग सुन रहे हैं, इन में से एक कैटेगरी विद्यार्थियों की है विद्यार्थियों में भी दो ग्रूप है, एक जो लोग स्कूल में पढ़ रहे हैं, मेरे प्रिये बच्चों तुम्हें एक अच्छे विद्याले में पढ़ रहे हो, ये प्रभु ने तुमारे जीवन में एक निवेश किया है एक इन्वेस्टमेंट है, इस बात को समझ कर, ऐसी महनत करो, ऐसी महनत करो कि तुमारे टीचर्स, माबाप तो छोड़ो, एवन तुमारे टीचर्स, दांतों तले उंगली दबा दें कि बाप तुमारे महनत हो, प्रभु ने तुमको अच्छे स्कूल में पढ़ने का जो मौ वानी का ख्याल रखो, तुमारे साथी लोग, तुमारे सामने गलत बात या गंदी बात बोलने से डरें, हिचकी चाहें, तुमारी वानी इतनी पवित्र और परमेश्वर के वचन से भरी हुई वानी होनी चाहिए, जो कॉलेज की विध्यारती सुन रहे हैं, उनको मैं वो तमाउसर है, जब तुमारे साथी विध्यारतियों के उपर और तुमारे अध्यापकों के उपर तुमारा असर होना चाहिए, असर कैसे होगा, नमबर वन, बढ़ाही के प्रती तुमारे समर्पन के द्वारा, नमबर दो, तुमारी वानी के द्वारा, नमबर तीन, जो कुछ दिया है, उन सभी का उपयोग इस तरह से करना है कि खूब पलवन्थ हो. एक तीसरी कैटेगरी आज जो लोग इस संदेश को सुन रहे हैं, वे नौकरी शुदा लोग हैं, आपके दफ्तर में. आपकी गवाही ऐसी होनी चाहिए कि सुबह आप पहुंचे तो दोड़ के कोई आए और बुले कि ब्रदर, मेरे घर में फलाइनी परेशानी आप मेरे लिए प्रार्प्ना कीजिए. ऐसा होता है कि जी हाँ, मैंने पचासों दाहरिंट देखे हैं, जैसे ही लोगों ने दफ्तर में प्रवेश किया, बॉस ने बुलवा भेज़े कि भईया, आज मेरी ये परेशानी है, अपने जो नीचे काम कर रहा है उससे, मेरे लिए प्राप्ना कीजिए. आज ऐसे कई लोग हैं, जो बिजनस कर रहे हैं, आप जिस बजार में बिजनस करते हैं, वहाँ पर आपकी ऐसी साख होनी चाहिए, जैसे कि पदमेश्वर के संतान की है. आज कई प्रभु के दास प्रभु का वच्चन सुन रहे हैं, तो ये भाई और प्रभु के दासों की जो वाइफ सुन रही हैं, उनको मैं याद दिलाना चाहता हूँ, आप मूँ खोलें तो लोगों की ये लगना चाहिए कि प्रभु बोल रहे हैं. ऐसा भी हो सकता है कि थोड़े से रिटाइड लोग ये संदेश सुन रहे हैं, वो कहेंगे कि ब्रदर हम तो बच गए हम तो रिटाइड हैं, न नौकरी करते हैं, न दंदा करते हैं, जी नहीं, जो रिटाइड जीवन है वो तो जीवन का सर्वोत्तम हिस्सा है. ये वो समय हैं, बच्चे, नाती, पोते, रिष्टे में जितने लोग हैं, भतीजे, भांजे, भतीजेया, समाज में जितने लोग हैं, उनके लिए हम एक आश्रे, एक पेत्रन, एक बड़े भाई, एक ताओ के रूप में काम करके, उनके जीवन में तसल्ली दे सके, ये आपने जीवन को मुर कर देखें, जाचे, पर्खें, फल है क्या, यदि नहीं है, तो इमेडिटली वापस जाएं, मसीही जीवन में कभी भी हम ऐसा नहीं सोच सकते कि बहुत लेत होगे, कभी भी लेत नहीं है, वापस जाएं, प्रभु के वच्चन को जीवन में जो स्था बड़ा नुकसान होगया, मुझसे बड़ी गल्ती होगी, वो जो आपने दिया था, बांद मून के मैंने बस उसको अलग रख दिया था, लेकिन आज गल्ती महसूस हुए प्रभु, अब मैं उसका उपयोग करना चाहता हूं, मुझपर देया दिखाये मुझे एक और आसर ये मैं दुगनी या तिगनी महनत करूंगा, जिससे की मेरे जीवन में भी फल हो सके, इन बातों को समझने के लिए और इसके इनसार समर्पित होकर अपने जीवन को बिताने के लिए, प्रभु हमें से हर व्यक्ति की मदद करे,